बेवफा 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 निकली तू।
ऐसी हरकत कोई करे औरत, ये गलत हो जाता है।
jyoti maurya को मैं गलत कहूंगा, उसके हस्बैंड को सही कहूंगा।
जब इंसान के दिल में प्यार ही नहीं रहा उस इंसान को, तो उस इंसान को छोड़ दो।
तो ये तो बहुत गलत बात हो गई। इसका मतलब कि कोई भी पति अपनी पत्नी को पढ़ाएगा नहीं या उसे पढ़ने की सपोर्ट नहीं करेगा आगे बढ़ने के लिए।
आलोक श्री आलोक कुमार मौर्य के साथ मेरा व्यक्तिगत पारिवारिक विवाद चल रहा है। alok maurya ने गलत तरीके से मेरा मोबाइल और व्हाट्सएप हैक किया हुआ था।
तो सर चैटिंग में लिखती है कि हमें शादी करना है, सर मैं कहाँ जाऊँ? सर मैं आप लोगों के माध्यम से चाहता हूँ कि सर न्याय हो मेरे साथ।
S D M jyoti maurya और सफाई कर्मचारी alok maurya की लव स्टोरी किसी से भी नहीं छुपी है। इस लव स्टोरी में प्यार है, ड्रामा है, सेक्रीफाइस है और बेवफाई है। पब्लिकली इस मैटर के आने के बाद लोग भी दो गुट में बट चुके हैं। पहला, जो jyoti maurya के पक्ष में कह रहा है कि आज़ाद भारत में वो रहती है, वो किसी से भी प्यार कर सकती है। तो दूसरा, alok maurya को तंज कस रहा है कि आपने शादी के बाद अपनी पत्नी को आखिर क्यों पढ़ाया। आज हम दोनों को ही, यानी alok maurya और jyoti maurya को जनता के कटघरे में रखकर जनता से ही पूछेंगे कि आखिर कौन सही है और कौन गलत। मैम, S D M jyoti maurya और alok maurya की लव स्टोरी को लेकर आप क्या कहेंगी?
देखिए, alok maurya ने उन्हें बहुत मेहनत करके उन्हें पढ़ाया, उन्हें इस मुकाम तक पहुंचाया कि वो एस डी एम बन जाएं। उसके बाद भी ये पता चली कि वो एस डी एम की नाजायज़ संबंध किसी और के साथ है, तो उस वक्त हस्बैंड के ऊपर क्या बीती होगी वो तो आप सब लोग जान सकते हैं। इतनी पढ़ाई लिखाई करवाई उन्होंने, अपनी लाइफ में बहुत सारे सेक्रीफाइस करे alok maurya ने, और उसके बाद भी उनकी वाइफ ने उन्हें धोखा दिया, तो ये तो गलत है। अगर ये गलत है, सही है, अभी हम इसके बारे में कुछ कह नहीं सकते। अगर ये गलत है तो उन्हें ज़रूर सज़ा दी जाएगी।
कि शादी के बाद पत्नी को पढ़ाना नहीं चाहिए?
नहीं, पढ़ाना चाहिए। क्यों नहीं पढ़ाना चाहिए? वो अपना कुछ तो कर सकती है ना, पढ़ाना तो चाहिए। पढ़ाया है उसे, वो गलत इस्तेमाल किया है उसने, jyoti maurya ने, वो गलत है ना।
मेरा यही कहना है कि शायद वाइफ ने शायद कुछ गलत किया है कि उनको इतना सपोर्ट मिला, उसके बाद उन्होंने ऐसा कदम जो उठाया है, जो सुनने में आ रहा है कि उन्होंने आगे जाके एजुकेशन कराई है, हस्बैंड ने सब कुछ कराया, पूरा फुल सपोर्ट किया है उनको एस डी एम बनने में, और आगे जाके उन्होंने ये बोला है, मतलब ये सुनने में आ रहा है कि वो now he is love with another person. तो ये चीज़ें तो गलत है, नो डाउट।
अच्छा, alok maurya को सर तंज कस रहे हैं लोग, कह रहे हैं कि आपको शादी के बाद पत्नी को पढ़ाना नहीं चाहिए था।
देखो, सब लोगों की अलग अलग राय है, डिफरेंस भी है और बोलने का तरीका सबका अलग है, तो ये तो बहुत गलत बात हो गई। इसका मतलब कि कोई भी पति अपनी पत्नी को पढ़ाएगा नहीं या उसे पढ़ने की सपोर्ट नहीं करेगा आगे बढ़ने के लिए।
और ये भी कह रहे हैं कि लोग कि अब से हम अपनी पत्नी को नहीं पढ़ाएंगे शादी के बाद।
ये तो बिल्कुल गलत बात है भाई। बेटी को पढ़ा सकते हैं तो पत्नी को नहीं पढ़ा सकते क्या?
बिल्कुल, एक मतलब एक मछली कहते हैं ना सारे तालाब को गंदा कर देती है, बट एक इंसान की वजह से हम ये नहीं कह सकते कि आप सारी लड़कियों के ऊपर ये ऑप्शन आर्ग्यूमेंट कर सकते हैं कि एक की वजह से हम औरों को नहीं पढ़ाएंगे ना। हमारे लिए तो सब इक्वल होना चाहिए कि जिसने गलत किया आप वो उसके हस्बैंड उसके लिए सोचेंगे, पर औरों के लिए ये सब नहीं होना चाहिए ना कि एक की वजह से औरों के ऊपर, हम लोगों के ऊपर एलिगेशंस लगने लग जाए, जो बेटियां हैं, बहुएं हैं, उनके ऊपर एलिगेशंस लगने लग जाए।
वही बात है ना, अपनी बेटी के लिए सोचते हैं हम। आज भी बहुत सारे लोग हैं ना, तो आज भी तो आज भी ऐसे लोग हैं ना, लेडीज़ को बोलते हैं काम ऑफिस नहीं जाएगी, काम नहीं करेगी। जब उनकी खुद की बेटी होती है तो बेटी तेरे को आज़ादी है तो पढ़, हम तेरे को सपोर्ट कर रहे हैं, फिर क्या मतलब है? बेटी और वाइफ में डिफरेंस क्या है फिर? वो भी तो किसी की माँ है, किसी की बेटी है, किसी की बहन है। अपनी बेटी के लिए सब कुछ, जो बाहर से आया उसके लिए कुछ भी नहीं।
As a human being, as a Indian civilian, I think ये गलत है। jyoti maurya को सक्सेस के बाद अपने हस्बैंड का साथ देना चाहिए और ये ज़रूरी है क्योंकि उसके हस्बैंड ने उसको सपोर्ट किया था और मोरल ड्यूटी भी हमारा यही करता है कि जो हमें सपोर्ट करे हमें उसी को ही सपोर्ट करना चाहिए। jyoti maurya को मैं गलत कहूँगा, उसके हस्बैंड को सही कहूँगा। Thank you.
अच्छा, ये भी कह रहे हैं कुछ लोग तंज भी कस रहे हैं alok maurya के ऊपर कि शादी के बाद आपको अपनी पत्नी को नहीं पढ़ाना चाहिए था।
ना, ये गलत है। मैं खुद एक प्राइमरी टीचर हूँ, लेकिन मैंने अपनी वाइफ को पढ़ा के, आगे पढ़ा के, ट्रेनिंग दिला के क्लास वन में लाया हूँ। तो ये गलत है कि पत्नी को नहीं पढ़ाना चाहिए। ऑफ कोर्स पत्नी को पढ़ाना चाहिए।
अगर ऐसा उल्टा केस होता कि यहाँ पर अगर alok maurya S D M बन जाते और वो दोषी करार ठहराते तो क्या ये केस इतना बड़ा हाईलाइट होता?
यदि उसकी वाइफ कंप्लेन करती और सोसाइटी में, पब्लिक मीडिया में ये सब आता, सोशल मीडिया में, तो निश्चित रूप से फिर यही सिचुएशन alok maurya के साथ भी होती और होनी भी चाहिए, क्योंकि गलत तो गलत है, मेल के साथ हो फीमेल के साथ हो, हुआ तो गलत है।
केस तो फिलहाल कोर्ट में है। वैसे जो हो रहा गलत ही हुआ मेरे हिसाब से तो।
अच्छा, इसके बाद ये भी कहा जा रहा है कि लड़के बे, लड़कियां बेवफा होती हैं, ऐसा कुछ है?
समाज में तो फ़र्क पड़ा है मैडम, वैसे काफ़ी फ़र्क पड़ा है। ऐसा नहीं होना चाहिए वैसे।
और क्या शादी के बाद अगर पति पत्नी को पढ़ाता है तो वो गलत है?
गलत नहीं, लेकिन मैसेज तो गलत डाला ना इन्होंने। पढ़ाना चाहिए, लेकिन इन्होंने जो मैसेज डाला गलत डाला है। फ़र्क तो पड़ेगा, इफेक्ट तो पड़ेगा
इस केस के बाद क्या ट्रस्ट इश्यूज हो जाएंगे लड़कों को?
थोड़ा तो होगा जी, सोचना तो पड़ेगा थोड़ा।
मैडम, इस केस को देखते हुए कहा जाता है आदमी ने पढ़ाया लिखाया है, अगर उसके बाद उसको छोड़ के चली जाए तो ये ठीक नहीं करा उसने। हमारा हिसाब से यही कहता है।
अच्छा, इस केस के बाद ये भी कहा जा रहा है कि आदमियों को औरतों को पढ़ाना नहीं चाहिए।
देखो, पढ़ाना तो नहीं चाहिए, मगर ये केस को देखते हुए ये लगता है कि आदमी कल को कोई पढ़ाए ना औरत को किसी को, मगर फिर भी पढ़ाना तो चाहिए।
हम्म
अगर औरत पढ़ी लिखी हो तो कभी भी काम आ जाता है, उसको कोई नुकसान नहीं होता औरत को। मगर ऐसी हरकत कोई करे औरत तो ये गलत हो जाता है।
और क्या औरतें बेवफा होती है?
अब ट्रेंड ट्रेंड ऐसा चल पड़ा तो कुछ कह नहीं सकते ना।
हम्म
आज के टाइम में ट्रेंड ऐसा चल पड़ा हुआ है, कुछ हो सकता है, कह नहीं सकता।
हम्म और अगर इस स्टोरी में उल्टा हो जाता, अगर आलोक ज्योति को धोखा देता तो क्या ये स्टोरी उतनी उठती?
नहीं, नहीं उठती।
क्यों?
देखो आदमी दे जाए ना तो छोड़ देते हैं, औरत धोखा दे रही है ना। देखो इतनी मेहनत करी, इतना पैसा लगाया अगले ने, उसके बाद उसको छोड़ गई, ये तो फिर गलत हो गया ना। आदमी तो पैसा किसके लिए खर्च करता है, इसीलिए कि चलो कुछ बन जाए, ये मेरी बीवी मेरे होते हुए कुछ बन जाए, बच्चे आगे पढ़ लिख जाएंगे, सही हो जाएंगे। अगर आज धोखा ही औरत देगी तो आदमी क्या करेगा?
तो शादी के बाद औरतों को नहीं पढ़ाना चाहिए?
अब ये मैं नहीं कह सकता, हमारी तो बीवी पढ़ी लिखी है, ऐसी कोई बात नहीं है। बाकी मैं नहीं कहता कि पढ़ाना नहीं चाहिए, पढ़ाओ, पढ़ाने में क्या है, अगर आप सही लगती है औरत पढ़ा दो, हम नहीं कहेंगे नहीं, पढ़ाओ। औरत को तो पढ़ाना चाहिए, कोई बड़ी बात नहीं है। अगर आपके पास दम है करो, औरत सही आगे निकले, अच्छी बात है।